लोकसभा चुनाव 2024 में Haryana की सभी 90 विधानसभा सीटों पर BJP Congress को मिले वोट शेयर के आधार पर विधानसभा चुनाव 2024 में किसको कितनी सीटें मिल रही है, इसके बारे में विस्तार से समझें तो Haryana के अंबाला जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP Congress गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से बीजेपी एक सीट जीत रही है, तीन सीटों पर कांग्रेस जीत रही है, दो सीटों पर कांटे की टक्कर है। कांटे की टक्कर वाली सीटों पर जजपा, एनएलडी, बसपा, आम आदमी पार्टी, एएसपी द्वारा कांग्रेस से अलग चुनावी मैदान में उतरना कांग्रेस के लिए घाटे का सौदा साबित होगा, क्योंकि कांग्रेस का वोट शेयर यहां पर गिरेगा। बीजेपी पहले ही लोकसभा चुनाव में अकेले ही थी और इस चुनाव में भी अकेले ही है, ऐसे में उनके वोट शेयर पर खासा फर्क पड़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इसके अलावा कुरुक्षेत्र जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP Congress को मिले वोट शेयर के हिसाब से दो सीटों पर बीजेपी जीत रही है, दो सीटों पर कांग्रेस जीत रही है, एक सीट पर कांटे की टक्कर है। पेहोवा सीट पर मात्र आठ सौ उनासी वोटों का फर्क है। इस सीट पर जजपा, आईएनएलडी, बसपा, आम आदमी पार्टी और अन्य द्वारा कांग्रेस से अलग होकर चुनावी मैदान में उतरना कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं घाटे का सौदा साबित होगा। उनका वोट शेयर है वो अच्छा खासा गिरेगा, जिसका फायदा बीजेपी को पहुंचेगा। यमुनानगर जिले की भी टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से यमुनानगर जिले की दो सीटों पर बीजेपी जीत रही है, दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। लेकिन इन सीटों पर जजपा, आईएनएलडी, बसपा, आम आदमी पार्टी, एएसपी का चुनावी मैदान में उतरने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी और कांग्रेस के उम्मीदवारों के बीच में हार जीत का जो अंतर है वो काफी बड़ा है, वो यहाँ पर मौजूद है। इसके अलावा रोहतक जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से चारों की चारों सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। भारतीय जनता पार्टी का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, लेकिन रोहतक सीट पर कांटे की टक्कर है। यहां पर जजपा, आईएनएलडी द्वारा कोई ना कहीं कांग्रेस से अलग चुनावी मैदान में उतरने का फैसला लिया जाता है तो निश्चित तौर पर कांग्रेस के वोट शेयर में गिरावट है वो देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कैथल जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में कैथल जिले द्वारा भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस गठबंधन को दिए वोट शेयर के हिसाब से दो सीटें बीजेपी को जा रही है और दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी विराजमान हो रही है। गोला, कोलायत कांग्रेस के खाते में, कैथल और पुंडरी है वो बीजेपी के खाते में जा रही है। इन सीटों पर भी जेजेपी द्वारा या फिर अन्य द्वारा चुनाव लड़ने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर वोट का अंतर काफी बड़ा है। इसके अलावा पानीपत जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को दिए वोट शेयर के हिसाब से पानीपत की चारों की चारों सीटें है वो बीजेपी के खाते में जा रही है। कांग्रेस का पानीपत जिले की किसी भी सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। इन चारों सीटों पर भी बीजेपी और कांग्रेस उम्मीदवारों के बीच में हार जीत का अंतर है वो काफी ज्यादा बड़ा है, जिसकी वजह से अन्य के चुनाव लड़ने से यहाँ पर कोई वोट शेयर पर फर्क पड़ता हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है। इसके अलावा झज्जर जिले की भी टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को दिए गए वोट शेयर के हिसाब से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का खाता ही नहीं खुलेगा, सुपड़ा साफ हो चुका है। चारों की चारों सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है और इन चारों सीटों पर जजपा, INLD, आम आदमी, इनेलो इनके द्वारा चुनाव लड़ने का भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी कांग्रेस में वोट का अंतर काफी ज्यादा बड़ा दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा मेवात जिले की टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से यहाँ पर तीनों की तीनों सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत दर्ज कर रही है। भारतीय जनता पार्टी का मेवात जिले की किसी भी विधानसभा सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा। प्लस यहाँ पर अन्य द्वारा चुनाव लड़ने का यानी जजपा, INLD द्वारा चुनाव लड़ने का भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी कांग्रेस के उम्मीदवारों के बीच में जो जीत का अंतर है वो यहाँ पर काफी बड़ा है, वो दिखाई पड़ रहा है मेवात जिले में। इसके अलावा पलवल जिले की भी तीन विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से बीजेपी को एक सीट मिल रही है, कांग्रेस पार्टी को दो सीटें मिल रही है। होडल सीट पर कांटे की टक्कर है, होडल सीट पर मात्र पांच वोटों का फर्क है। यहां पर अन्य अगर कोई चुनाव लड़ता है JJP, INLD, बसपा, आम आदमी पार्टी, तो निश्चित तौर पर कांग्रेस के वोट शेयर में गिरावट आएगी, जिसका सीधा फायदा होडल सीट पर भारतीय जनता पार्टी को होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा रेवाड़ी जिले की भी टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से तीनों की तीनों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी कब्जा कर रही है। तीनों ही सीटों पर कांग्रेस का पूरी तरह सुपड़ा साफ हो चुका है। एक कोसली विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर है। यहां पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा और बीजेपी उम्मीदवार के बीच में जो टक्कर दिखाई दे रही है, लेकिन जजपा, INLD अन्य के यहां पर चुनावी मैदान में उतरने से कांग्रेस के वोट शेयर में अच्छी खासी गिरावट है वो देखने को मिल सकती है। इसके अलावा फतेहाबाद जिले की भी टोटल तीन विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव में हुए वोट प्रतिशत के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। कांग्रेस पार्टी फतेहाबाद की तीनों विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज करती हुई दिखाई दे रही है। यहां पर जजपा हुए, इनेलो हुए, बसपा हुई या फिर आम आदमी पार्टी हुई, इनके चुनावी मैदान में उतरने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी उम्मीदवारों के बीच में वोट का जो अंतर है वो काफी ज्यादा है।
इसके अलावा सिरसा जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट प्रतिशत के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी का सिरसा जिले से पूरी तरह सुपड़ा साफ हो चुका है। पांचों की पांचों विधानसभा सीटों पर कांग्रेस पार्टी एक तरफा कब्जा कर सकती है और पांचों की पांचों सीटों पर अन्य के चुनावी मैदान में उतरने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहां पर उम्मीदवारों के बीच में हार जीत का अंतर काफी ज्यादा बड़ा है। इसके अलावा गुड़गांव जिले की भी टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट परसेंटेज के हिसाब से चारों सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर रही है। कांग्रेस पार्टी का यहां पर पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है, खाता भी नहीं खुलेगा। और इन चारों की चारों विधानसभा सीटों पर बसपा, JJP, INLD, इसके अलावा आम आदमी पार्टी के चुनावी मैदान में उतरने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी कांग्रेस के बीच डायरेक्ट फाइट में हार जीत का अंतर है वो काफी ज्यादा बड़ा यहां पर दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा भिवानी जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव में मिले वोट परसेंटेज के हिसाब से तीन सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर रही है, कांग्रेस पार्टी एक सीट जीत रही है। भवानी खेड़ा सीट पर कांटे की टक्कर है, मात्र दो सौ बयासी वोटों का अंतर है, लेकिन जजपा, INLD, आम आदमी पार्टी के चुनावी मैदान में उतरने की वजह से ये दो सौ बयासी वोटों का अंतर है वो काफी ज्यादा बड़ा हो जाएगा, जिसका सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को और नुकसान कांग्रेस को होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा महेंद्रगढ़ जिले की टोटल चार विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी कांग्रेस को मिले वोट परसेंटेज के हिसाब से चारों की चारों सीटों पर बीजेपी कब्जा कर रही है। कांग्रेस पार्टी का इन चारों सीटों पर खाता भी नहीं खुलेगा, पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। नांगल चौधरी विधानसभा सीट पर कांटे की टक्कर है, पच्चीस सौ बानवे वोटों का फर्क है, लेकिन यहां पर जजपा और अन्य का अच्छा खासा दबदबा भी नजर आ रहा है। इसके अलावा जींद जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से बीजेपी दो सीटें जीत रही है, जबकि कांग्रेस पार्टी तीन सीटों पर जीत दर्ज कर रही है। जींद जिले की इन पांचों विधानसभा सीटों पर भी जजपा, आईएनएलडी, बसपा, आम आदमी पार्टी के चुनावी मैदान में उतरने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोनों ही उम्मीदवारों के बीच में, कांग्रेस बीजेपी के बीच में हार जीत का अंतर है वो काफी ज्यादा बड़ा दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा चरखी दादरी जिले की दो विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से दोनों की दोनों सीटें कांग्रेस के खाते में जा रही है। चरखी दादरी जिले की किसी भी सीट पर बीजेपी का खाता भी नहीं खुलेगा और अन्य के चुनावी मैदान में उतरने से यहां पर कांग्रेस या फिर बीजेपी के वोट शेयर में भी किसी तरह का फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी कांग्रेस के बीच डायरेक्ट फाइट में हार जीत का अंतर यहां पर काफी ज्यादा बड़ा दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा करनाल जिले की टोटल पांच विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी कांग्रेस के कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से करनाल की पांचों सीटों पर बीजेपी जीत दर्ज कर रही है, जबकि पांचों सीटों पर कांग्रेस पार्टी का पूरी तरह से सुपड़ा साफ हो चुका है। असंध सीट पर है वो कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है, सोलह वोटों का अंतर यहां पर दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अन्य के चुनावी मैदान में उतरने की वजह से ये जो अंतर है वो बड़ा दिखाई दे सकता है। इसके अलावा पंचकुला जिले की भी दो विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP Congress गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से पंचकुला की दोनों सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर सकती है। कांग्रेस पार्टी का पंचकुला जिले की किसी भी सीट पर खाता भी नहीं खुलेगा और दोनों ही सीटों पर BJP Congress के उम्मीदवारों में डायरेक्ट फाइट होगी, क्योंकि लोकसभा चुनाव के दौरान BJP Congress के उम्मीदवारों में यहां पर जो हार जीत का अंतर है वो काफी ज्यादा बड़ा है, वो दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा सोनीपत जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP Congress को मिले वोट शेयर के हिसाब से बीजेपी तीन सीटें जीत रही है और कांग्रेस पार्टी भी तीन सीटें जीत रही है, तो वहीं तीन सीटों पर कांटे की टक्कर है। गोहाना सीट पर तेरह सौ बानवे सीटों का फर्क है, राय सीट पर दो हजार इक्यासी का और गन्नौर सीट पर सत्रह सौ आठ वोटों का फर्क है। यहां पर अन्य के चुनावी मैदान में उतरने की वजह से मात्र कांग्रेस पार्टी को नुकसान होता हुआ साफ-साफ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा फरीदाबाद जिले की टोटल छह विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में BJP Congress गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से फरीदाबाद की पांच सीटों पर बीजेपी एक तरफा कब्जा कर रही है और मात्र एक पर्थला विधानसभा सीट पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। और इन पांचों छहों सीटों पर भी अन्य के चुनावी मैदान में उतरने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि BJP Congress के बीच डायरेक्ट फाइट है और जो हार जीत का अंतर है इन उम्मीदवारों में वो भी काफी ज्यादा बड़ा दिखाई दे रहा है। इसके अलावा हिसार जिले की टोटल सात विधानसभा सीटें हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी और कांग्रेस गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से हिसार जिले की तीन सीटों पर बीजेपी जीत रही है और चार सीटों पर कांग्रेस पार्टी जीत रही है। एक कांटे की टक्कर है, नलवा सीट पर कांटे की टक्कर है और वो भी मात्र चौबीस सौ उनचालीस वोटों का फर्क है, यानी कि तीन सीटें बीजेपी जीत रही है, चार सीटें कांग्रेस जीत रही है। लेकिन नलवा सीट पर JJP, INLD या फिर आम आदमी पार्टी के चुनावी मैदान में उतरने की वजह से कांग्रेस पार्टी के वोट शेयर में जो कह सकते हैं कि फर्क आना निश्चित है, गिरावट आनी निश्चित है, जिसका सीधा फायदा बीजेपी को होता हुआ इस ताजा सर्वे के अनुसार साफ-साफ दिखाई दे रहा है। ऐसे में लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन को मिले वोट शेयर के हिसाब से बीजेपी छियालीस सीटें जीत रही है और चौवालीस सीटों पर कांग्रेस जीत रही है, लेकिन नब्बे सीटों में से तेरह सीटें कांटे की टक्कर वाली है। इन कांटे की टक्कर वाली सीटों में से सात सीटों पर बीजेपी का पलड़ा भारी है, छह सीटों पर कांग्रेस पार्टी का पलड़ा भारी है। लेकिन कांग्रेस का जिन छह सीटों पर पलड़ा भारी है उनमें से चार सीटें ऐसी है जहां पर वोटों का अंतर डेढ़ सौ से लेकर के 2000 के बीच का है। और इन चार सीटों पर यदि जजपा, आईएनएलडी, बसपा, आम आदमी पार्टी के जो लोग हैं, उम्मीदवार हैं, वो 500-500 वोट भी हासिल करते हैं तो कांग्रेस के हाथों से उन चारों विधानसभा सीटों पर जो नुकसान होता हुआ दिखाई देगा, यानी कि कांग्रेस के हाथों से वो चारों सीटें खिसकेगी और इसका सीधा फायदा बीजेपी को पहुंचेगा। यानी कि कांग्रेस के हिस्से में कांटे की टक्कर वाली जो छह सीटें आ रही हैं उनमें से भी चार सीटें बीजेपी की तरफ और जा सकती है, जिसके बाद बीजेपी का आंकड़ा है वो 50 के पार पहुंच सकता है और कांग्रेस है वो लगभग 40 पर अटक सकती है। यहां पर अन्य का जो आंकड़ा है वो नहीं दिखाया गया है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो वोट शेयर मिला है कांग्रेस और बीजेपी को, उसके आधार पर यह Survey है वो दिखाया गया है। तो उसके आधार पर देखा जाए तो भी भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन रही है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी छियालीस का आंकड़ा भी हासिल कर रही है। और यदि चार सीटों पर अन्य का दबदबा ठीक ठाक रह गया, 500-500 वोट भी इनको मिल गए, तो निश्चित तौर पर जो इन चार सीटों पर भी बीजेपी कमल खिला सकती है, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी का आंकड़ा है वो 50 पहुंच सकता है, जो बहुमत से चार पांच सीटें वो फालतू ही है। ऐसे में कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी Haryana विधानसभा चुनाव 2024 में सरकार बनाती हुई साफ-साफ दिखाई दे रही है।